नमस्ते दोस्तों, मैं प्रोफेसर सुभाष, हिंदी विभाग कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय कुरुक्षेत्र से आज आपके साथ चर्चा कर रहा हूँ भीष्म साहनी के एक लेख के बारे में, जिसका शीर्षक है लेखक की स्वतंत्रता का सवाल। दोस्तों, भीष्म साहनी स्वतंत्रता के बाद के वो महत्वपूर्ण लेखक हैं जिन्होंने पूरे हिंदी जगत के साहित्य को प्रभावित किया, लेखकों को एक नई दिशा प्रदान की। और लेखक की स्वतंत्रता का सवाल हमेशा ही महत्वपूर्ण सवाल रहा है, चाहे राजाओं की आश्रयदाता का सवाल हो या फिर आधुनिक जगत में जहाँ फांसीवाद आया या लोकतंत्र आया या तानाशाही की सरकारें आई, उन सब में लेखक की स्वतंत्रता का सवाल एक महत्वपूर्ण सवाल के रूप में उभरा। इस सवाल पर लेखकों में भारी प्रतिक्रिया देखी गई। भीष्म साहनी ने जो लेख लिखा है, इस सवाल के कई महत्वपूर्ण पहलुओं को अपने अंदर समेटे हुए है। तो प्रस्तुत है दोस्तों, लेखक की स्वतंत्रता का सवाल। लेखक मूलतः जीवन से ही जुड़ा होता है, उसी को वह आंकता है, उसी में से वह सत्य को ढूंढता है, उसी की तह में बैठकर वह जीवन मूल्य भी खोजता है, उसी की विसंगतियों और अंतर्विरोधों से उनकी अनुभूति उद्वेलित होती है। किसी सत्ता अथवा पार्टी अथवा सिद्धांत का समर्थन अथवा विरोध वह जीवन के ही परिप्रेक्ष्य में करता है, इससे हटकर नहीं करता। लेखक के नाते उसके लिए जीवन ही सर्वोपरि होता है। ऐसे उदाहरण भी मिलते हैं जहां किसी लेखक ने अपनी बौद्धिक मान्यताओं के बल पर कुछ लिखना चाहा, लेकिन जब वह जिंदगी पर सही नहीं बैठा तो वह अपनी मान्यताएं बदलने पर मजबूर हो गया। पुनरुत्थान नाम के अपने उपन्यास को लिखते समय कहते हैं, टोलेस्टॉय ने एक ऐसी चरित्रहीन स्त्री को चुना था जो उनकी नज़र में नायक की अधोगति का कारण बनती है, पर लिखते समय वास्तविक जीवन से साक्षात करने पर उन्होंने पाया कि सच्चाई इसके उलट थी। वास्तव में नायक स्वयं उस स्त्री की अधोगति का कारण बना था और वह दोनों की भूमिकाएं बदलने पर मजबूर हो गए थे। एक और लेखक के बारे में कहते हैं कि वह राजतंत्र के पक्षधर थे, पर उनकी रचनाओं में उनके काल की जनवादी भावना ही मुखर हो उठी है। रेणु के साहित्य का ऊंचा मूल्य हम इसलिए आंकते हैं कि उन्होंने अपनी गहरी मानवीय दृष्टि से जीवन का प्रामाणिक चित्र प्रस्तुत किया, इसलिए नहीं कि उन्होंने अमुक पार्टी का समर्थन और अमुक का विरोध किया।
लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि अपने काल में किसी लेखक की सामाजिक अथवा राजनीतिक भूमिका का महत्व नहीं है। महत्व अवश्य है, पर रचनाधर्मिता के नाते निर्णायक महत्व नहीं है। दोनों भूमिकाओं को हम एक ही दृष्टि से नहीं आंक सकते। लेखक हजारों तंतुओं से जीवन से जुड़ा होता है, प्रकृति से, परिवेश से, सामाजिक संबंधों से, दायित्वों से, संस्कारों और मान्यताओं से। इनसे कटकर पूर्णतः स्वतंत्र लेखक की कल्पना नहीं की जा सकती। टोलेस्टॉय के शब्दों में इस तरह का स्वतंत्र लेखक शून्य में लटक जाएगा। इस दृष्टि से लेखक की स्वतंत्रता नाम की कोई चीज़ नहीं होती। जितना अधिक कोई लेखक अपने देश और काल से, अपने देश के जनजीवन से जुड़ता है, उतना ही अधिक मेरी समझ में वह निखरता भी है। लेखक के नाते उसके व्यक्तित्व का विकास होता है। लेखक के लिए स्वतंत्रता की खोज समाज से कटने में नहीं है, समाज से और गहरे में जुड़ने से है। जितना अधिक वह जुड़ता है, उतना ही अधिक वह स्वतंत्र भी महसूस करता है। गहरे लगाव के बिना लेखक की स्वतंत्रता की कल्पना नहीं की जा सकती। जीवन से जुड़ना जीवन की मूल विसंगतियों के प्रति सचेत होना है। समाज में सारा वक्त एक कसमकस चलती रहती है। इस संघर्ष का समाधान विभिन्न राजनीतिक पार्टियां अपने अपने ढंग से करना चाहती हैं। लेखक जीवन को आंकते समय इस संघर्ष को आंकता है, उससे जुड़ता है, उन तत्वों के साथ भी भावना के स्तर पर जुड़ता है जो उसकी नज़र में समाज को आगे की ओर ले जाते हैं। वह अपनी आवाज़ उठाता है, पाठक को उन विसंगतियों के प्रति, उस संघर्ष के प्रति सचेत करता है, भले ही वह सक्रिय रूप से किसी राजनीतिक दल में काम करता हो या नहीं करता हो। इसी गहरे लगाव के कारण वह कभी-कभी सत्ता के आड़े आता है। प्रेमचंद की रचना सोज़े वतन पर अंग्रेजी हुकूमत ने प्रतिबंध लगा दिया था और प्रेमचंद को उसकी प्रतियां जलानी पड़ी थी, लेकिन प्रेमचंद ने अपनी दृष्टि के अनुरूप लिखना नहीं छोड़ा था, बल्कि अपना नाम बदलकर लिखने लगे थे। अंग्रेजी शासन के दौरान हमारे अनेक लेखकों के साथ ऐसा हुआ था। आज फिलिस्तीन के बहुत बड़े भूभाग पर इजराइल का कब्जा है और वह फ़िलिस्तीनी लेखकों को विरोधी साहित्य लिखने की इजाज़त नहीं देता। फ़िलिस्तीनी लेखकों को प्रलोभन दिए जाते हैं कि यदि वो प्रेम और सौंदर्य की कविताएं लिखेंगे तो उन्हें नौकरियां दी जाएंगी, पुरस्कृत किया जाएगा, पर यदि देशभक्ति और विद्रोह की कविताएं लिखेंगे तो कड़ी सज़ा दी जाएगी। अनेक अन्य देशों में भी ऐसी ही स्थिति है।
यह सही है कि जहाँ कोई लेखक समकालीन सत्ता का समर्थन करेगा, वहाँ सत्ता उसे प्रोत्साहित करेगी, पुरस्कृत भी करेगी। जहाँ विरोध करेगा, वहाँ उसे दंड भी दे सकती है, उससे अभिव्यक्ति के बहुत से साधन छीन भी सकती है। उपरोक्त सरकारें तो बाहर की थी, विदेशी थी, दमन की नीति अपनाकर विरोध को कुचलने वाली थी, पर जहाँ सत्ता पर अधिकार अपने ही देश के लोगों का हो, वहाँ लेखक कौन सा रवैया अपनाए। मैं नहीं मानता कि सत्ता और लेखक का रिश्ता केवल परस्पर विरोध का ही रिश्ता हो सकता है। हर प्रकार की सत्ता का स्वरूप एक जैसा नहीं होता। आज फिलिस्तीन के लेखक की भूमिका विरोध की है, पर अगर कल उसका देश आज़ाद हो जाए और उसके अपने देश की सरकार सत्तारूढ़ हुई, तब भी क्या उसकी भूमिका वैसी की वैसी विरोध की ही बनी रहेगी, क्योंकि वह सत्ता है और यह लेखक है। इतना तो समझ में आता है कि लेखक सत्ता से थोड़ा हटकर रहे, ताकि वह सामाजिक जीवन की गतिविधि को अधिक परोक्ष और वस्तुगत दृष्टि से देख सके, लेकिन हर स्थिति में उसकी भूमिका विरोध की ही हो, ऐसा न कभी हुआ है, ना हो सकता है। सत्ता की नीतियों और कार्रवाइयों का समर्थन अथवा विरोध करते हुए भी लेखक की मूल प्रतिबद्धता जीवन से ही रहती है। इमरजेंसी लागू करने पर अथवा इमरजेंसी के हटा दिए जाने पर सामाजिक जीवन की मूल विसंगतियां ज्यों की त्यों बनी रही थी। सामाजिक जीवन का स्वरूप नहीं बदला था। हाँ, इमरजेंसी के प्रति हमारी प्रतिक्रिया अलग-अलग रही थी। कुछ लोगों का विचार था कि इससे मूल विसंगतियों का किसी हद तक समाधान होगा। कुछ अन्य लोग समझते थे कि इससे स्थिति और बिगड़ेगी। अपनी समझ के मुताबिक लेखक सत्ता का विरोध अथवा समर्थन करते हुए भी एक साहित्यकार के नाते अपना दायित्व जीवन का प्रामाणिक चित्र प्रस्तुत करते हुए निभाता है। यहाँ ना तो कोई चापलूसी का सवाल है, ना चाटुकारिता का। अभिव्यक्ति की स्वाधीनता भी अपने में अलग थलग और स्वतंत्र कोई चीज़ नहीं। जिस तरह लेखक समाज से अलग थलग और स्वतंत्र नहीं होता, वैसे ही उसकी अभिव्यक्ति भी अपने देश और काल से अलग नहीं होती। लेखक अपने देश और काल और समाज से अपने परिवेश के संस्कारों से बंधा होता है और मात्र अपने को स्वतंत्र मान लेने से कोई लेखक इन संस्कारों से मुक्त नहीं हो जाता।
प्रत्येक समाज का अपना एक नैतिक परिवेश होता है। उसकी अवधारणाओं के बीच लेखक पलकर बड़ा हुआ होता है। मात्र कह देने से कि वह स्वतंत्र है, वह इनसे छुटकारा नहीं पा सकता। लिखते समय लेखक की कलम कभी-कभी ठिठक भी जाती है, भले ही वह उसके निजी संस्कारों के कारण हो या उसके समाज की परंपरागत मान्यताओं के कारण या अपने दायित्व बोध के कारण। वह विद्रोह करते हुए भी, नई लीक पर चलते हुए भी अपने समाज के संस्कारों से पूर्णतः मुक्त नहीं होता। किसी के धर्म की निंदा करते समय या किसी जाति की भर्त्सना करते समय या गाली गलौज की भाषा का प्रयोग करते समय या मैथुन का खुलकर चित्रण करते समय कलम रुक सकती है। यहाँ तक भी संभव है कि हम अंग्रेज़ी में लिखते समय कुछ बातें भले ही खुलकर कह दें, अपनी भाषा में लिखते समय संकोच में पड़ जाते हैं। इतना ही नहीं, लेखक अपने पाठक और संपादक और प्रकाशक की भी पूर्णतः अवहेलना नहीं कर सकता, सरकारी कानून की भी नहीं। यह ज़रूरी नहीं है कि इन बातों की ओर ध्यान देना अपने आप से समझौता करना है या किसी के हाथों बिक जाना है। जितनी गहरी लेखक की जीवन के प्रति प्रतिबद्धता होगी, उतनी ही अधिक ओजस्विता के साथ वह अपनी बात कह पाएगा। बहुत कुछ उसके अंदर की तड़प पर निर्भर करता है। आज हमारे राजनीतिक जीवन में लगभग सभी पार्टियां समाजवाद का दम भरती हैं। सभी धर्मनिरपेक्षता और गुटों से दूर रहने की बात करती हैं। सभी गरीब जनता की सच्ची हितैषी बनने का दावा करती हैं। इनमें कौन किस वक्त धोखा दे जाए, कौन कह सकता है। पिछले तीस वर्ष का हमारा इतिहास, जहां अनेक क्षेत्रों में प्रभावशाली प्रगति का इतिहास है, वहां अनेक अन्य क्षेत्रों में नंगी स्वार्थपरता, वर्ग हितों की रक्षा और तिकड़मबाजी का भी इतिहास है। प्रत्येक सरकार की अपनी नीति, लक्ष्य और ध्येय होते हैं। प्रत्येक सरकार समाज के कुछ वर्ग हितों का पोषण करती है। अपने हितों की रक्षा करते हुए वह नागरिक स्वातंत्र्य के क्षेत्र में छूट भी देती है, अपने विरोधियों को भी अपनी बात कहने का अधिकार देती है। यह विशेष स्थितियों में शासन द्वारा दी गई सुविधा मात्र भी है और लेखक के लिए महत्वपूर्ण भी है। यह संभव है कि सत्ता अभिव्यक्ति की स्वाधीनता एक हाथ से दे और दूसरे हाथ से छीन ले। रेडियो पर बोलने का हक तो सभी को है, लेकिन बुलाए वही जाते हैं जो व्यवस्था को मंजूर होते हैं। पत्र पत्रिकाओं में सभी के लेख छप सकते हैं, मगर वास्तव में छपते नहीं। प्रकाशन का अधिकार तो सभी को प्राप्त है, लेकिन प्रकाशक सभी की किताबें नहीं छापते।
कोई भी सत्ता अपने विरोधी को पनपने नहीं देती। एक क्षेत्र में स्वतंत्र अभिव्यक्ति का अधिकार देते हुए भी दस तरीकों से उस अभिव्यक्ति का प्रभाव तोड़ डालती है। ऐसी स्थिति से सभी लेखक परिचित हैं, लेकिन इसके बावजूद लेखक अभिव्यक्ति की जितनी भी छूट उसे मिले उसका स्वागत ही करेगा और जहां ना मिले वहां अपनी बात कह पाने के और ढंग ढूंढेगा। जहां एक और यह इस बात पर निर्भर करता है कि सत्ता का स्वरूप क्या है, वहां इस बात पर भी निर्भर करता है कि लेखक कहना क्या चाहता है। हर प्रकार की सत्ता को काला और हर लेखक को दूध का धुला मानना भी उतना ही गलत है जितना हर सत्ता को माई बाप और हर लेखक को चापलूस। दोस्तों, ये था भीष्म साहनी का लिखा हुआ एक निबंध, लेखक की स्वतंत्रता का सवाल। उम्मीद है दोस्तों आपको ये लेख पसंद आया होगा। मिलते हैं किसी और लेख के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।